आप सभी का स्वागत है success key98 में। सभी को पहले बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। कोरोना वायरस यानी कोविड 19 का प्रकोप फिर से अपने भारत में बहुत तेजी से देखा जा रहा है, तो अपना ध्यान रखिएगा, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बात मेरे दिमाग में बिल्कुल नहीं घुसता है, I think इसका आंसर आप सभी के पास होगा, तो इसका आंसर आप सभी बताना कि जो कोरोना वायरस है, जो ये वायरस है, ये जहां पर रैली होता है, जहां पर चुनाव प्रचार होता है, जहां पर लाखों की भीड़ होती है, वहां पर ये वायरस नहीं जाता है क्या? लेकिन एक स्कूल में, एक स्कूल में जहां पर चंद बच्चे एक क्लासरूम में 10-12 बच्चे बैठते हैं, वहां पर बोला जाता है कॉलेज और स्कूल बंद होगा क्योंकि कोरोना वायरस बढ़ रहा है। लेकिन रैली में कोरोना वायरस नहीं बढ़ता है, ये लॉजिक समझ में नहीं आया। इसका लॉजिक एक ही हो सकता है, जो कोविड 19 है ना, जो कोरोना वायरस है, या तो वो 18 साल का अभी नहीं हुआ है, इसीलिए वो चुनाव के रैली में नहीं जा रहा है, लेकिन वो बच्चा है अभी, इसीलिए वो स्कूल स्कूल घूम रहा है। ऐसा हो सकता है। चलो क्लास को स्टार्ट करवाते हैं। क्लास कितने में चलता है? तो आपका ये क्लास चलता है आपका शाम को 4 बजे, और हर क्लास का पीडीएफ आपको success key98 के टेलीग्राम वाले ग्रुप के ऊपर जो है वो शेयर कर दिया जाता है, जहां से आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं हर एक क्लास का पीडीएफ। और कल मैंने सीएचएसएल का जिसका भी एग्जाम होने वाला है, कल मैंने बहुत सारे पीडीएफ दिए हैं, और ऐसा पीडीएफ जिसके अंतर्गत से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, वो सारा पीडीएफ ना टेलीग्राम वाले ग्रुप के ऊपर पड़ा हुआ है, तो जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लास को फटाफट स्टार्ट करवाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, इसका आंसर आप सभी को बताना है। पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या बोल रहा है, 1919 में दिल्ली में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया था? पहला क्वेश्चन थी 36 नंबर, और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको टाइमर दिया जाएगा। फटाफट और फटाफट कम से कम क्लास को शेयर कर दिया जाए, ठीक है। जितने लोग भी देख रहे हैं, एक एक लाइक, आज के लाइक का टारगेट, लाइक से पैसा नहीं मिलता, बस मुझे मोटिवेट मिलता है कि अगर मैं आप सभी के लिए मेहनत कर रहा हूं तो इसके बदले में आप सभी क्लास को कम से कम पसंद कर रहे हैं। तो आज के लाइक का टारगेट रखते हैं 1500 लाइक का। उम्मीद करते हैं ये लाइक आप कंप्लीट कर दोगे, 1500 लाइक का टारगेट। और पहला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन का आंसर तो आप देना ही देना, पहले आप ये सुनो।
कि भारतीय खिलाफत सम्मेलन, आपने सुना होगा ना खिलाफत आंदोलन जो 1919 में हुआ था, उसको लीड कौन कर रहा था, उसके फाउंडर कौन थे खिलाफत मूवमेंट का? तो दो अली ब्रदर, दो अली भाई, नाम क्या क्या था उनका? तो एक तो आपका शौकत अली और दूसरा आपका मोहम्मद अली। ये आप याद रखना, इस बार एनटीपीसी के एग्जाम में पूछा गया था, खिलाफत आंदोलन जो 1919 में हुआ था उसको लीड, उसका हेड कौन था? तो शौकत अली और मोहम्मद अली, ये दोनों अली भाई थे, ये दोनों हेड थे। और भारतीय अखिल खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष कौन किसे चुना गया था? आंसर क्या होगा फटाफट? क्या बात है भाई, महात्मा गांधी। देखो, अरे बाप रे, आंसर ए आ रहा है, शौकत अली, सुभाजीत, रोहित, अमरजीत, ए। याद रखिएगा आंसर, अधिकांश आंसर इस प्रश्न का गलती आ रहा है। इसका आंसर महात्मा गांधी जी होगा, ऑप्शन नंबर आपका सी। सभी कोई महात्मा गांधी, शौकत अली जो भी बोल रहे हैं, आप एग्जाम में नंबर अपना गवा कर आइएगा। तो इस क्वेश्चन को विशेष कर कर अच्छे से एक बार अपने दिमाग में छप लो, छपा लो दिमाग में, अपने दिमाग में सब कोई क्वेश्चन को छाप दीजिए, क्योंकि आपको दिख रहा होगा खिलाफत सम्मेलन बोला है, खिलाफत सम्मेलन का हेड कौन था? तो शौकत अली और मोहम्मद अली, ये दोनों भाई थे, तो यही इसके अध्यक्ष हो सकते हैं। गलती आंसर है, भारतीय अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष जो है ना वो महात्मा गांधी जी को चुना गया था। आंसर नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने जो कि most important, very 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 important question है। क्वेश्चन बोल रहा है हमारे सामने, भारतीय लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के अंतर्गत हुई है, ये आपको बताना है। आपको एक एक चीज बताऊंगा मैं, इसका आंसर देना। पहले आप सभी ना टाइमर पकड़ लो, जितने लोग भी देख रहे हैं। पहला चीज आपको यह याद रखना है, इस क्वेश्चन से ध्यान से सुनना मेरी बात। ये क्वेश्चन बस एक प्रश्न नहीं है, इस प्रश्न से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न क्या बनता है आप सभी का, फर्स्ट प्रश्न, एक एक चीज मैं दिखाऊंगा। पहला प्रश्न आप सभी से पूछा पूछा जाएगा कि आप सभी को भारतीय लोक सेवा आयोग का पहले नाम क्या था? पहले नाम क्या था? तो पहले नाम था आपका public service commission. Public service commission, याद रखिएगा, इसका पहले नाम था आपका पब्लिक सर्विस कमीशन। इसका गठन कब किया गया था, आप संग संग याद रखना। इसका गठन किया गया था 1 अक्टूबर 1926 को। ठीक, पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने Indian sir, Indian service commission exam को पास किया था? सत्येंद्र नाथ टैगोर। पहले भारतीय जिन्होंने सिविल सर्विस कमीशन जो, जो एग्जाम है ये निकाला था सत्य सत्येंद्र नाथ टैगोर ने। ये I think ये पास सभी को पता होगा। तीसरा क्वेश्चन आपका ये पूछेगा कि Civil service commission of India का जनक किसे बोला जाता है? जनक, फादर किसे बोलते हैं? सर्विस कमीशन का लॉर्ड कॉर्नवालिस, चार्ल्स बोलते हैं ना, लॉर्ड कॉर्नवालिस। ये भाई एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा आप सभी से, जितने लोग भी देख रहे हैं एक बार ये क्वेश्चन तो पढ़ना ही पढ़ना, साथ में ये पॉइंट भी पढ़ना है सभी कोई को। चौथा चीज यहां पर आपसे पूछा है अनुच्छेद, अनुच्छेद के साथ साथ आपको भाग भी पढ़ना है, किस भाग के अंतर्गत आता है, तो भाग पार्ट चौदह के अंदर आता है। कितने के अंदर? चौदह के अंदर। ये क्वेश्चन का आंसर देना, प्लस जितने यहां पर करवाए हैं वो भी आंसर देना है। तो यूनियन भारतीय लोक सेवा का जो गठन किया गया, इसका पूरा विश्लेषण किस अनुच्छेद के अंदर, अंदर है? तो 315 से लेकर 324 के अंतर्गत पूरा विश्लेषण किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 315। कितने लोग बोल रहे हैं 315? कितने लोग इसका आंसर 315 बोल रहे हैं? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। एक चीज मेरा दिल ना पता है खुश कब हो जाता है, जब आप कमेंट्स करते हो कि भैया ये सब चीज भी कमेंट्स करो। पहले नाम था पब्लिक सर्विस कमीशन, इसका गठन 1 अक्टूबर 1926 को किया गया। पहला भारतीय जिन्होंने एग्जाम क्वालिफाई किया सत्येंद्र नाथ टैगोर ने। इसके जनक कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। ये किस भाग के अंदर है? भाग 14 के अंदर है। किस अनुच्छेद के अंदर? 315 से लेकर 324 के अंतर्गत। और एक चीज पढ़ लेना, अभी वर्तमान में, वर्तमान में Union Public Service Commission of India का अध्यक्ष चेयरपर्सन कौन है? प्रदीप कुमार जोशी। कौन है? प्रदीप कुमार जोशी वर्तमान में अध्यक्ष, वर्तमान में चेयरपर्सन है। यह भी याद रखना आप सभी जितने लोग भी देख रहे हैं, ठीक है। ये सब चीज एग्जाम में पूछेगा, आप मार कर आओगे क्योंकि भैया पढ़ाए हैं हमको। एक एक चीज देख लो आप सभी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर है। सिंधु सभ्यता का शहर लोथल कहां पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है, टाइमर आपका फिर से स्टार्ट है। बहुत बढ़िया, आंसर बताइए इसका। सिंधु सभ्यता का शहर लोथल कहां पर है? गुजरात में। ये तो कॉमन क्वेश्चन है, आई थिंक सभी को इसका आंसर जो है वो पता होगा। ऑप्शन नंबर हमारा ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अधिकांश बार इस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अभी जो एग्जाम देने जाएंगे ना सीएचएसएल का, भाई ये सब क्वेश्चन देख कर जाना एक बार। मुगल चित्रकला किसके शासनकाल के दौरान इसकी प्रगति के उच्चतम स्तर पर पहुंचा था? आपको बताना है। अकबर, औरंगजेब, जहांगीर या फिर शाहजहां। आंसर अगर मान लो आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन बन गया इस बार टेन प्लस टू का पहले शिफ्ट में पहले दिन, इसका आंसर क्या मार्क कराओगे? और ये एसएससी के एग्जाम में काफी बार ये सेम क्वेश्चन पूछा गया इसी ऑप्शन के साथ, इसका आंसर क्या होगा?
हम्म बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। जो भी इसका आंसर थ्री बोल रहे हैं जहांगीर, उनके एग्जामिनर ना उनके पेपर पर उंगली तक नहीं उठा सकता है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, विश्व में सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर किसमें, कहां पर स्थित है? दुनिया का, धरती का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर जो है वो कहां पर है, ये आपको बताना है। टाइमर आपका स्टार्ट होता है अब, चलो फटाफट। और इस मंदिर को हम लोग क्या बोलते हैं? The largest Buddhist temple. इसको क्या बोलते हैं आप सभी? इस टेम्पल को किस नाम? बोरोबुदुर, इस नाम से जाना जाता है, इस नाम से, इस नाम से जाना जाता है इस मंदिर को। धरती का सबसे बड़ा बुद्धिस्ट टेम्पल है। ये कहां पर स्थित है ये आपको बताना है। अच्छा, मंदिर का नाम उठाए तो एक क्वेश्चन आपसे और पूछूंगा जो इस बार एनटीपीसी में पूछा गया, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। इंडिया का, भारत का सबसे पुराना, सबसे पुराना मंदिर, सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? भारत का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है यह भी आपको बताना है। विश्व में सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर का नाम क्या है आपका? बोरोबुदुर। ये कहां पर है? आपका आंसर क्या होगा? इंडोनेशिया लाइन से, जापान नहीं होगा, जापान नहीं होगा। I think सभी आंसर चाइना भी नहीं होगा। 90% आंसर आपका इंडोनेशिया आ रहा है, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। भारत का सबसे पुराना मंदिर कौन सा, ये आप हमें बताओ जल्दी से, कौन बताएगा? जिनका आंसर पहले आएगा मैं उनका नाम लूंगा। बिहार में है, नाम बताइए ना। गुजारू आंसर गलती है। विद्येश्वर मंदिर तमिलनाडु वाला भी गलती आंसर आ रहा है। लिंगराज मंदिर एमडी फिरोज गलत है भाई। सोमनाथ मंदिर गलती है। एक आंसर मुझे दिख नहीं मिला इसका। अरे भाई ये क्वेश्चन कहां पूछ, शोभा का पहला आंसर सही मिला है, मुंडेश्वरी मंदिर। शोभा का आंसर सही मिला है, बिल्कुल सही आंसर है। कहां पर है? भभुआ में है, भभुआ में, बिहार में। भभुआ बिहार में पड़ता है ना, सासाराम के बाद भभुआ, भभुआ में। नाम क्या है? मुंडेश्वरी मंदिर।
जिस पर औरंगजेब ने हमला किया था। अभी आप मंदिर जाओगे ना, मुंडेश्वरी मंदिर, आप देखना बहुत सारा मंदिर का पार्ट टूटा फूटा हुआ है। वहां के लोग बोलते हैं कि औरंगजेब के द्वारा इस मंदिर के ऊपर जो है वो हमला किया गया था। ठीक है, तो याद रखिएगा भारत का सबसे पुराना मंदिर भभुआ में है, जो नाम क्या है उसका, मुंडेश्वरी टेम्पल। ठीक है, काशी विश्वनाथ नहीं, मुंडेश्वरी टेम्पल है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, एक क्वेश्चन बोला है रक्त में खनिज अशुद्धियों को हटाए, डायलिसिस ऑफ किससे करते हैं भाई? आसान क्वेश्चन है, किडनी, इसके लिए टाइम तो देना बनता नहीं है, ये आसान क्वेश्चन था, क्या होगा आपका, किडनी। अगला क्वेश्चन पर आ जाओ, विद्युत लोहे के हीटिंग तत्व बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? कॉपर, निक्रोम, एल्युमिनियम, सिल्वर। अब मुझे देखना है इसका गलत आंसर कौन दे रहा है इस क्वेश्चन का, जबकि ये क्वेश्चन रेलवे स्पेशलिस्ट क्वेश्चन है। रेलवे के बहुत सारे सेट में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। आंसर बताओ फटाफट, क्या होगा इसका, जल्दी से टाइमर ले लीजिए। मुंडेश्वरी टेम्पल याद रखिएगा भाई, बहुत लोगों को इसका आंसर नहीं पता था। इसका आंसर क्या होगा आप सभी का बताओ। रेलवे वाला क्वेश्चन है, यही सब क्वेश्चन रेलवे पूछता है। इसका आंसर क्या होगा? क्या बात है दिवाकर, बहुत बढ़िया भाई, नाइक्रोम। जो भी पहले कमेंट्स देगा मैं उनका नाम पक्का पढ़ूंगा, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, समान सर्दियों के उपचार के लिए किस विटामिन का उपयोग किया जाता है? भैया ये तो हमने कभी पढ़ा नहीं, कभी सोचा नहीं। भैया कभी पढ़ा नहीं, कभी सोचा नहीं, और टाइमर पहले आप ले लो, पढ़ने का जरूरत नहीं है। ये जो कोविड नाइनटीन आपका फैला था, पता है ना, उस समय लोग सबसे ज्यादा किसका सेवन कर रहे थे ताकि खांसी सर्दी ये सब ना हो, यही तो लक्षण था कोविड नाइनटीन का। तो याद करो सबसे ज्यादा लोग क्या खा रहे थे? खट्टा, खट्टा, खट्टा खा रहे थे ना, किसमें? विटामिन सी, ऑप्शन नंबर आपका सी। दिक्कत किसी को भी नहीं होना चाहिए क्वेश्चन में, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे आंसर निकल जाएगा। और एक बात ध्यान से सुनिएगा, कल ना, कल ही मैंने सीएचएसएल वाले को ना विटामिन के ऊपर एक पीडीएफ दिया है। भाई जितने लोग भी एग्जाम दे रहे हैं, ग्रुप डी का एग्जाम देंगे, एमटीएस का एग्जाम देंगे, टेन प्लस टू का, सीजीएल का, फिर या फिर एसएससी जीडी का, आप प्लीज विटामिन का वो नोट्स ना पढ़ लेना। मुझे पूरा विश्वास है विटामिन से उसके बाहर प्रश्न आपके एग्जाम में नहीं बनेगा। मैंने बहुत अच्छे से वो विटामिन का नोट्स बनाया है, जितने भी लास्ट दस साल में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है विटामिन के ऊपर, वो मैंने डाल दिया है, ठीक है। प्लस किस विटामिन का क्या वैज्ञानिक नेम है, साइंटिफिक नेम है, वो भी डाल दिया है। और अगर आप ध्यान से पढ़ोगे ना, 20 से 25 मिनट में वो पीडीएफ पूरा आप खत्म कर लोगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया है, तो प्लीज आप डाउनलोड कर कर पढ़ लीजिएगा विटामिन का संपूर्ण पीडीएफ। मैंने कल टेलीग्राम वाले ग्रुप के ऊपर डाल दिया। टेलीग्राम के ग्रुप का नाम क्या है आपका? सक्सेस जगह छोड़कर की 98। इस ग्रुप के ऊपर पीडीएफ कल ही डाला है, डाउनलोड कर लेना आप सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने यहां पर बोला त्वच श्वसन किसमें होता है, आप बताओ जल्दी से। बर्ड्स में, मानव में, केचुआ में या मछली में? टाइमर तो आप सभी का बनता है और जिसका पहले आंसर आएगा उनका मैं नाम भी लूंगा जल्दी से। विटामिन सी, हाँ सुभजीत मैंने कल दिया था, मैं नाम भी लिखा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। L U M B R I C I N A, क्या लिखा है दो चीज मैंने, भैया पता नहीं आप क्या लिखे हैं। ये दो चीज जो मैंने लिखा है ना, इस क्वेश्चन से रिलेट करता है और ये दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। एक क्वेश्चन और पूछता है आपसे एग्जाम में, वो भी मैं बता रहा हूं। पहले आप बताओ इसका आंसर क्या हो। कितने लोग क्या बोले? अर्थ ओम, संगीता अर्थ ओम्स, प्रीति, मयूर, अरिजीत, ओरोजीत, सैनी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बिल्कुल इसका आंसर क्या है आपका? केचुआ। अब एक एग्जाम में आपसे क्वेश्चन क्या पूछता है, ध्यान से सुनना, इसका आंसर आप सभी दे रहे हैं, बिल्कुल सही है। एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है केचुआ का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है काफी बार। अगर दोबारा पूछे तो क्या बोलिएगा? लंबरकीना, ये याद रखिएगा पहला। दूसरा, यह ये किस प्रजाति से, इसका फाइलम किस फाइलम से, प्रजाति क्या है? एनिलिडा, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। और तीसरा चीज ये भी पूछता है वो कौन सा जीव है जिसको काट दिया जाए आधा तो वो फिर से बढ़ने लगता है, अर्थवॉर्म्स, केचुआ। अगर उसको आधा काट दिया जाए तो दोबारा से वो बढ़ने लगता है, वो कौन सा जीव है? तो वो भी आंसर केचुआ। तो आपने क्वेश्चन एक देखा, लेकिन एग्जाम में चार क्वेश्चन बनते हैं, एक दो तीन और ये चौथा काटने वाला, तो ये सब आप देखते चलो, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है बारह नंबर, हाइड्रोफाइब, टाइमर स्टार्ट। हाइड्रोफोबिया, फोबिया मतलब भैया सांस फूलने लगा, सांस की बीमारी है, सांस नहीं ले पा रहे, हाइड्रो वाटर से रिलेटेड है, ठीक। तो आपको बोला है हाइड्रोफोबिया किन कारणों से होता है, ये आपको बताना है। भैया पानी में जाने से बहुत डर लग रहा है, सांस फूलने लगा, लगेगा मेरा, अच्छा ये सब किस बीमारी से होता है ये आपको बता, कौन से वायरस से, फटाफट।
और बहुत मेहनत करो, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। और अगर मैं बोलूंगा ना, अगर आज आप पढ़ रहे हैं, आज बहुत सारा पढ़ लिए भैया, बारह घंटा पढ़ लिए, कल ही मेरा एग्जाम निकल जाएगा, ऐसा होता नहीं है। तो मेहनत लगातार करना पड़ेगा, लगातार लगातार मेहनत करना पड़ेगा भाई। अगर एग्जाम निकालना है तो लगातार मेहनत करना पड़ेगा, तब ऊपर से भगवान देखेंगे ये बच्चा बहुत लगातार एक साल से मेहनत कर रहा है और ये डेली बहुत दिल से मेहनत कर रहा है, अब इसको फल देने का टाइम आ गया। तो बगल में शंकर जी को पार्वती माई बोलती होगी, प्रभु उस बच्चे को देखिए, वो बच्चा एक साल से पागल की तरह रोज मेहनत करता है, लगातार मेहनत कर रहा है, कुछ तो सोचिए। तो शंकर भगवान ही बोलते होंगे उसका कामयाबी बहुत नजदीक है प्रिय, कुछ दिन के बाद उसको सफलता का मजा मिलेगा। अगर आप सोचोगे एक दिन मेहनत करें अब कहानी हो गया, ऐसा होता नहीं है। तो लगातार लगना पड़ेगा तब रिजल्ट आता है आप सभी का। आंसर क्या होगा? रेबी वायरस, ऑप्शन नंबर आपका ए। ऑप्शन नंबर क्या होगा? रेबी वायरस। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन हमारा साबरमती, ये पता है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में काफी बार पूछता है, इस बार एनटीपीसी में पूछा गया। और जब ये मैं तीसरा या चौथा बार, तीसरा या चौथा बार क्वेश्चन करवा रहा हूं। अब जो पुराने स्टूडेंट है वो तो इसका आंसर सही देंगे, और लेकिन जब जब मैं ये क्वेश्चन डालता हूं सेट में ना, तो मेरे दिमाग में एक ही चीज आता है। पहला बार जब मैंने ये क्वेश्चन करवाया था आंसर बहुत गलती आया था, दूसरा बार करवाया भर के गलती आया, तीसरा बार करवाया बहुत गलती आया, ये चौथा बार करवा रहा हूं और मुझे लग रहा है फिर से ज्यादातर लोग वही आंसर देंगे, देखना। लेकिन जो पुराने स्टूडेंट है उनका आंसर वही आएगा जो सही है। क्या बोला है? साबरमती नदी किस भारतीय राज्य से निकलती है? आंसर बोलो इसका, टाइमर ले लेना आप सभी इसका। गुजरात, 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 गुजरात। दीपक सेन गुप्ता भाई आप तो पुराने स्टूडेंट हैं, आप एक बार ना कमेंट्स को देखो, जितने लोग भी देख रहे हैं एक बार कमेंट्स की तरफ देखिए आप सभी, आपको नहीं दिख रहा है नब्बे प्रतिशत यहां लोग भैया गुजरात को बोल रहे हैं, नहीं दिख रहा है? नितिन बहुत बढ़िया भाई, कान्हा बहुत बढ़िया भाई। आंसर क्या होगा? गुजरात तो भाई आपका आंसर गलती है ना, आपको लग रहा है साबरमती आश्रम जो है वो गुजरात में, साबरमती के संत ने कर दिया कमाल, गुजरात। अच्छा गुजरात, राजस्थान सही आंसर है। यहां पर साबरमती आश्रम बोला क्या? साबरमती क्या बोल रहा है? नदी बोल रहे हैं, और इसका आंसर राजस्थान है। चंद आंसर मुझे मिला राजस्थान, चंद आंसर इसका मुझे राजस्थान मिल रहा है, चंद आंसर। और ये मैं दोबारा आप बताओ, अगर कोई नया स्टूडेंट है, अगर पहला बार एग्जाम में क्वेश्चन देखे ना, तो जब एग्जाम से निकलेगा तो वो बोलेगा 110% है भैया हम सही मार्क कर आए हैं गुजरात, लेकिन उसको अंदाजा भी नहीं है जिसको वो सही बोल रहे हैं वो आंसर सही सही मायने में गलत है, आंसर राजस्थान होगा, ऑप्शन नंबर हमारा ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत में हर साल राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? बताओ। सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसको एकता का प्रतीक माना जाता है, हमारे गृह मंत्री रह चुके हैं, उनका जन्म हुआ था 1875 में, किस तारीख को? 31 अक्टूबर 1875 को उनका जन्म हुआ था। और 2014 में 2014 में भारत सरकार ने बोला 31 अक्टूबर को जो है राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में हम लोग मनाएंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, एग्जाम में अगर पूछ दे राष्ट्रीय एकता दिवस कब से मना रहे हैं, तो 2014 से, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन था, जिनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को हुआ था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इसका आंसर देना। टाइमर स्टार्ट आपका। 30 नवंबर नहीं होगा, 31 अक्टूबर होगा। उष्मा को अवशोषित करने के लिए तरल का वाष्पीकरण का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? रेफ्रिजरेटर। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हमारा बी। ठीक, एक एक क्वेश्चन को फटाफट देखते चलो। मानव शरीर में कंठ, कंठ, कंठ यानी लैरिंक्स को क्या कहा जाता है? आप बताओ, कितने लोग इसका आंसर दे पाएंगे? कितने लोग? दोबारा से टाइमर मैंने स्टार्ट किया है और इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मात्र 15 सेकंड मिलेगा। 15 सेकंड के बाद जो टाइमर है मैं बंद कर दूंगा, जल्दी से। भैया गुजरात और राजस्थान दोनों का नहीं, साबरमती जो नदी है ना वो राजस्थान से ही निकलती है। मैं चौथी बार वो क्वेश्चन करवा रहा हूं और 110% श्योर हूं राजस्थानी आंसर होगा। टाइमर आपका अप, बिल्कुल। Kriti, voice box, option number क्या? ऑप्शन नंबर हमारा सी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, युवा मगरमच्छ को, यंग क्रोकोडाइल को हम लोग क्या बोलते हैं? कोडलिंग, गॉसलिंग, फिंगरिंग या फिर हैचलिंग? टाइमर स्टार्ट। वो सबिता, राशि, आरोही, राकेश, विवेक गलती आंसर है, बाकी सबका आंसर सही है आपका वॉइस बॉक्स।
अच्छा, एक लाइक जितने लोग भी देख रहे हैं ना, एक लाइक कर दीजिएगा। और एक बात, आज शाम को छह बजे ना, आज शाम को छह बजे आपका एचसीएफ एलसीएम का बेहतरीन क्वेश्चन, बेहतरीन मतलब बेह-, दो क्लास मैंने करवाया है, आज तीसरा क्लास है, और तीसरे क्लास में बेहतरीन टॉप क्लास क्वेश्चन जो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो मैं आज आपको कराऊंगा छह बजे। अगर ये तीन पार्ट आप देख लेते हो ना, फिर आप किरण प्रकाशन का किताब खोलना, आर एस अग्रवाल का किताब खोलना, एस सी वर्मा, कोई भी किताब खोलना जिसमें आपका एच सी एफ एल सी एम है। आप बोलोगे भैया, या पिछले दस साल का पेपर खोल लेना रेलवे का, एसएससी का, आप बोलोगे भैया इस तीन वीडियो में ना आपने पूरा चैप्टर कंप्लीट करवा दिया है, उसके बाहर क्वेश्चन नहीं बनता है भैया। ठीक है, अच्छे से बोलो इसका आंसर क्या होगा आप हैचलिंग, ऑप्शन नंबर हमारा क्या, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने और टाइमर आपका स्टार्ट होता है। भारत सरकार के अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के प्रावधान के तहत गठित फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया का उद्घाटन किया गया था, कब किया गया था बताओ? फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया का उद्घाटन किस एक्ट के तहत? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस के तहत। ठीक है, इसका उद्घाटन कब किया गया था? उन्नीस सौ सैंतीस में। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हमारा डी दिख रहा है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? आपको पता है यह टाइगर रिजर्व को ना यूनेस्को का, इस टाइगर रिजर्व को यूनेस्को के विश्व धरोहर विरासत में शामिल किया गया है। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे आप सभी से तो मत बोलना जित्तू भैया नहीं बताएं। अब ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ रहा है, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व को यूनेस्को के विश्व धरोहर विरासत में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो आप बोलिएगा मैंने कहीं पढ़ा है success KEY98 पर दो हज़ार सात में शामिल किया गया था अन्नामलाई। अन, ये टाइगर रिजर्व ना अन्नामलाई जो पर्वत श्रृंखला है, जो पहाड़ है, उससे घिरा हुआ है। अब एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछेगा अन्नामलाई पहाड़ कहां पर है? पर्वत श्रृंखला तमिलनाडु में। आंसर आपका तमिलनाडु में। इस टाइगर रिजर्व को यूनेस्को के विश्व धरोहर विरासत में किस वर्ष शामिल किया गया? दो हज़ार सात में। ठीक है, क्लियर। तीन सौ बावन का सी। भाई क्वेश्चन पढ़ते चलो, डेली मेहनत करो, डेली। रात को सोने से पहले एक बार अपने आप का पूरा विश्लेषण करना। भाई आज रात को सो रहे, सुबह जब उठे थे सुबह से रात हो गया, यानी आज मेरे जीवन में हम जितना दिन जिएंगे उसमें से चौबीस घंटा मेरा कट गया, और हमको ज्यादा से ज्यादा एक साल से दो साल ही मौका मिलेगा तैयारी करने का, और इसी के अंतर्गत अपना फ्यूचर को बनाना है। आज चौबीस घंटा में अपने भविष्य को बनाने के लिए मैंने किया क्या किया, रात को सोचना।
अगर लगे कुछ पढ़े नहीं, बस 50-60 क्वेश्चन ही पढ़े हैं GK का, सुबह से रात हो गए 24 घंटा में। यानी अपना भविष्य बनाने के लिए अपने बच्चों का, अपनी बीवी का, अपने परिवार का, मम्मी पापा का, हम बस 24 घंटा 50 क्वेश्चन पढ़ रहे हैं डेली और उम्मीद लगा रहे कि मेरा एग्जाम निकालेगा। और करोड़ों का भीड़ है, करोड़ों का भीड़ में मेरे जैसे बच्चे हैं जो डेली इतना पढ़ रहे होंगे या ज्यादा पढ़ रहे होंगे। हमको पीछे नहीं, हमको पढ़ना है, डेली एनालाइज करना आप सभी अपने आप को, तब रिजल्ट आता है। अगला फैराड, आसान क्वेश्चन है, ये किसकी इकाई है बता दीजिए। आसान क्वेश्चन, कौन देगा इसका आंसर? टाइमर तो बनता है इस क्वेश्चन के लिए। और जितने लोग भी देख रहे हैं ना भाई, एक लाइक तो आप सभी पक्का कर, जितने लोग भी देख रहे हैं एक लाइक आप सभी इस वीडियो के ऊपर जरूर करिएगा, ताकि मेरा मेहनत अगर आप सभी को पसंद आता है तो मैं आप सभी के लिए और दिल से मेहनत करूं। मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। जब एग्जाम की तैयारी करते थे तब सोचते थे आज बहुत पढ़ रहे हैं, सुबह से शाम पढ़ रहे हैं, रात को तीन-तीन बजे। मेरे पास लैपटॉप नहीं था उस समय, डब्बा वाला होता कंप्यूटर, डब्बा वाला कंप्यूटर, तीन-तीन बजे बैठकर कीबोर्ड के ऊपर Speed test हम देते थे, हम और मेरा दोस्त। तीन-तीन बजे, चार-चार बजे, तीन-तीन घंटा का। आज मेंस का एग्जाम, बैंक पीओ का मेंस का एग्जाम दो दो तीन दो दो घंटा, तीन तीन घंटा का होता है, तो दो दो तीन तीन घंटा बैठकर एग्जाम डेली। एक बार एग्जाम निकल गया ना, किताब कॉपी बंद कर रख देंगे, फिर किताब कॉपी दोबारा नहीं खोलेंगे। देखो आज दोबारा पढ़ना पड़ रहा है और उससे ज्यादा मेहनत करना पड़ रहा है, तो मेहनत कभी खत्म नहीं होगा, मेहनत रहेगा, मेहनत हमेशा रहेगा। इसका आंसर क्या होगा बताओ? बिल्कुल भाई, जो भी ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहां पर स्थित है? इस बार एनटीपीसी में पूछा गया, भारत का रेलवे विश्वविद्यालय कहां पर है? बड़ोदरा में। और रेलवे स्टाफ कॉलेज कहां पर है आपका? बड़ोदरा गुजरात में, ऑप्शन नंबर सी। एनटीपीसी में क्वेश्चन आपसे पूछा गया था ये वाला। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, क्रिप्स मिशन किसके शासनकाल के दौरान भारत में आया था बताओ? एक तो भैया भाई ध्यान से सुनना, जितना भी क्वेश्चन करा रहा हूं एग्जाम का ही क्वेश्चन है सब, और एग्जाम में बनता है। एक तो याद रखना आप सभी, क्रिप्स मिशन, ठीक है, एक है आपका कैबिनेट मिशन। भाई ये सब चीज ना पढ़ लो आप सभी, पढ़ लो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक याद रखना, क्रिप्स मिशन क्या है, ये कब आया था? यह मार्च 1942 में आया था भैया। अच्छा, ये कब, कैबिनेट मिशन कब आया था? यह मार्च 1946 में आया था। अच्छा भैया, ये भारत में क्यों आया था? तो ये भारत में इसलिए आया था, आपको पता है जो द्वितीय पहला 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 वर्ल्ड वार कब हुआ था? 1914 में। दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ था? तो भैया उन्नीस सौ उनचालीस में। और ये पांच साल तक चला दूसरा विश्व युद्ध। तो अंग्रेज अंग्रेज चाहते थे ना कि भारत के लोग जो है अंग्रेज का सहायता करे दूसरे विश्व युद्ध में, सेकेंड वर्ल्ड वार में। इसीलिए क्रिप्स मिशन के तहत वहां के लोगों को, यहां का जो था ना नेता लोग, उनसे बातचीत किया गया और भारत के नेता लोग बोले हम लोग सहायता करेंगे लेकिन हमारा जितना मांग है ना वो मांगा जाए। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपसे ये पूछता है क्रिप्स मिशन कब आया? मार्च 1942 में। उस समय भारत के दौरान कौन था गवर्नर जनरल? कौन बोलेगा इसका आंसर? क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर क्या? ऑप्शन नंबर हमारा ए। और एक चीज याद रखिएगा, एक चीज और याद रखिएगा आप सभी जितने लोग भी देख रहे हैं, एक चीज और याद रखना है, जब क्रिप्स मिशन भारत में आया था, जब क्रिप्स मिशन भारत में आया था उस समय अंग्रेज का प्रधानमंत्री कौन था? कोई बताएगा? और जब कैबिनेट मिशन भारत में आया था तो उस समय अंग्रेज का प्रधानमंत्री कौन था? जब कैबिनेट मिशन आया था तो क्लेमेंट एटली, ये थे प्रधानमंत्री, ठीक है। और जब क्रिप्स मिशन आया था उस समय थे Lord Stafford, S T A double F O R D, Stafford Cripps, ठीक है। याद रख, क्रिप्स मिशन का समय स्टैफोर्ड क्रिप्स और कैबिनेट मिशन का समय आपका क्लेमेंट एटली, ठीक। ये सब चीज आप याद रखना भाई जितने लोग भी देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन, कार बैटरी में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल का उपयोग किया जाता है? आज का सबसे आसान क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आंसर बताओ इसका। आज के क्लास का सबसे आसान क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से। H2SO4, बहुत बढ़िया भाई, सल्फ्रिक एसिड, बहुत बढ़िया। क्या होगा ऑप्शन नंबर आपका दो, इसका HCl। देखो भाई मैं डेली बोलता हूं, कम से कम ना आप करंट अफेयर को मिलाकर 50-60 क्वेश्चन डेली पढ़ो, तब जाकर एग्जाम निकलेगा।
इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर टू, जो कि आसान क्वेश्चन था। अब क्लास खत्म होने से पहले पंद्रह बीस क्वेश्चन देखते हैं जो एग्जाम one liner daily class खत्म होने के लास्ट में पंद्रह से बीस क्वेश्चन वो करवाता हूं जो एग्जाम में बना है क्वेश्चन ऑलरेडी। एक क्वेश्चन बना है, कितने लोगों को पता था महात्मा गांधी को राष्ट्रपति सबसे पहले किसने कहा था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा कहा गया था, याद रखिएगा। अच्छा, जो भारत का राष्ट्रगान है उसकी अवधि कितने समय की है? लगभग बावन सेकेंड का। अच्छा, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? हेनरी बेकरेल ने। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? Which book of human body is called the master book? Master gland होगा यार, मास्टर ग्लैंड होगा, ठीक है। विच ग्लैंड क्या होगा आपका? ग्लैंड। अच्छा, एक बात और, सबसे बड़ा ऑर्गन अंग कौन सा है भारत शरीर का? त्वचा, स्किन। सबसे बड़ी हड्डी फ्यूमर, छोटा स्टेप्स, ये सब याद रख, कॉमन चीज। विच मेटल, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? कॉपर का। सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया था? तो कॉपर का। अच्छा, एक्सरे का आविष्कार भाई कितने बार आपने पढ़ा होगा भैया, रोनन टैंग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, एक क्वेश्चन पूछा गया, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ये कहां पर है, इसका मुख्यालय कहां पर है? हैग्यू, नेदरलैंड में। ये क्वेश्चन भी मैंने करवाया है कल। मैंने ना आप सभी को जितने भी इंपॉर्टेंट संस्था है उसका भी पीडीएफ मैंने आपको कल दिया है, पूरा लिस्ट, उसका उद्घाटन कब हुआ है, उसका मुख्यालय कहां पर है, उसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, सब लिस्ट मैंने कल दिया है, तो वो भी आप डाउनलोड कर लेना। आपको success key98 के टेलीग्राम वाले ग्रुप पर पड़ा हुआ है, डाउनलोड कर लेना आप। कहां? द हेग्यू, नेदरलैंड में। संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय कौन थे बताओ? तो अटल बिहारी वाजपेयी। कौन? अटल बिहारी वाजपेयी। अगला, किस विटामिन की कमी से खून का रक्त बंद होता है? विटामिन के, ब्लड क्लोटिंग सभी को पता होना चाहिए, ब्लॉकेज। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, हिंदी दिवस कब मनाते हैं आप सभी का? चौदह सितंबर को। और हिंदी को एक क्वेश्चन ये जो एग्जाम में अक्सर बार पूछता है आप सभी से, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? आर्टिकल तीन सौ तिरालीस, इंपॉर्टेंट। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचांक है? तूफान आ जाएगा, तूफान का, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, बैक टू द वेदास नारा, वेदों की ओर दोबारा से लौटो, यह नारा किसके द्वारा दिया गया था? महर्षि दयानंद के द्वारा। अगला, पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होता है? कैल्शियम के वजह से। किसके वजह से? आपका कैल्शियम के वजह से, ठीक।
कैल्शियम सही है। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन था आप सभी का ये वाला। अब जितने लोग भी देख रहे हैं ध्यान से सुन लो आप सभी, इसका सारा। अच्छा मैंने 17, 18 और 19, 20 ये दो दिन का Current Affairs का पीडीएफ भी मैंने आपको नहीं दिया है, उसका भी अपडेट MATH CLASS के बाद वो भी अप टू डेट कर दूंगा शाम को छह सात बजे के बाद। और इस क्लास का पीडीएफ भी ना आपको शाम को छह बजे के बाद मिल जाएगा। कहाँ मिल जाएगा? तो टेलीग्राम का जो चैनल है ना, टेलीग्राम का ग्रुप क्या नाम है, सक्सेस जगह छोड़कर की 98, यहां पर आपको मिल जाएगा। तो जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा शाम को छह बजे वाले MATH CLASS के बाद। आज का शाम का छह बजे वाला MATH CLASS बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नोटिफिकेशन नहीं जाए फिर भी टाइमिंग याद रखिएगा, क्लास का टाइमिंग कितने बजे है, शाम को छह बजे, ठीक है। एक लाइक सभी को, जितने लोग भी देख रहे हैं।